GNM1st year का फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग का मैं अगले टॉपिक के बारे में बात करूंगा, मेंटल हाइजीन, मानसिक स्वास्थ्य। मानसिक स्वास्थ्य क्या है? मानसिक स्वास्थ्य ये भी फिजिकल स्वास्थ्य जैसा ये भी एक विज्ञान है, जिसमें व्यक्तियों को मानसिक तौर पर कैसे स्वस्थ रखा जाए, कैसे स्वस्थ रहते हैं, इनकी पूरी जानकारी, उनका इलाज, उनका देखभाल, इन सब चीज़ों का अध्ययन किया जाता है। मानसिक बीमारी है क्या? जब कोई व्यक्ति अपने सामान्य अवस्था से असामान्य अवस्था में चला आता है दिमागी तौर पर, तो उसे हम लोग मानसिक अस्वस्थ व्यक्ति बोलते हैं। जैसे पागलपन के शिकार होना, उल्टा पुल्टा हरकत करना, जो मेंटल तौर पे अस्वस्थ व्यक्ति होते हैं उनमें विभिन्न प्रकार का जो गुण होता है, सामान्य जो गुण होता है, उसमें बदलाव आ जाता है और उनकी जो बिहेवियर होती है, जो उनका व्यवहार होता है, वो सामान्य से असामान्य तौर पर हो जाता है। वैसे व्यक्ति में जो मानसिक रूप से अस्वस्थ होते हैं, वैसे व्यक्ति में आत्मविश्वास की कमी हो जाती है। मतलब कि उनमें विश्वास ही नहीं रहता है अपने आप के ऊपर, वे अनकंट्रोल हो जाते हैं, पागल टाइप का बिहेवियर करने लगते हैं, कुर्ता फाड़ देते हैं, नंगा घूमने लगते हैं, खाना फेंक देते हैं। उनके अंदर कोई आत्मविश्वास ही नहीं होता है। कोई भी कार्य करते हैं तो उनके अंदर कोई अपना कॉन्फिडेंस ही नहीं होता है।
संवेग की क्षमता, जैसे इमोशनल जिसको हम लोग बोलते हैं, जैसे स्वस्थ व्यक्ति के अंदर इमोशनल की क्षमता होता है। जैसे कोई दुख आया तो रोते हैं, कोई हंसने की चीज़ आया तो हंसते हैं, कोई बात करता है तो उसको सुनते हैं, समझते हैं। लेकिन जब मेंटल तौर पर व्यक्ति अस्वस्थ हो जाता है तो उसके अंदर इन सभी गुणों गायब हो जाती है। जहाँ हंसने का आएगा वहाँ रोने लगेगा, जहाँ रोने का आएगा तो हंसने लगेगा। कोई बात कुछ कहेगा तो उस बात पर पूरा पूरा रिएक्शन नहीं दे पाएगा। वातावरण का ज्ञान, ऐसे व्यक्तियों को वातावरण का कोई ज्ञान नहीं होता है। हम किस इन्वायरमेंट में हैं, कहाँ पर बैठे हैं, पापा के पास बैठे हैं, परिवार में बैठे हैं, समाज में बैठे हैं, दोस्त में बैठे हैं, इन सब बातों को कोई ज्ञान ही नहीं होता है। हमको कहाँ कौन सी बातें करनी है, कहाँ कौन सी बातें नहीं करनी है, इन सब चीज़ों से वो व्यक्ति परे हो जाता है, दूर हो जाता है, उनका सब कुछ इन सब चीज़ों से अलगा हो जाता है। सामंजस्य की क्षमता, जब दो या चार व्यक्ति या जहाँ समूह होता है वहाँ वो एडजस्ट नहीं कर पाते हैं, वो अपने आप को उसमें मिला नहीं पाते हैं लोगों के साथ। जैसे कोई ग्रुप है, कोई समूह है, उसमें एक साथ रहना है, एक साथ खाना है, एक साथ बातें करना है, उसमें वो अपने आप को एडजस्ट नहीं कर पाते हैं। निर्णय लेने की क्षमता, ऐसे व्यक्ति में वो किसी चीज़ का सही डिसीजन नहीं ले पाते हैं। हमको क्या करना है, क्या नहीं करना है, कब करना है, ये कोई टाइमिंग नहीं होता है। न नहाने की टाइमिंग होती है, न कहीं जाने की टाइमिंग होती है, बेपरवाह रहते हैं। शारीरिक स्वास्थ्य के प्रति ध्यान नहीं देना, ऐसे व्यक्ति अपने शरीर के प्रति कोई ध्यान नहीं देते हैं। न टाइम से स्नान करेंगे, न टाइम से कपड़ा साफ करेंगे, न टाइम से ब्रश करेंगे, बे शरीर के प्रति एकदम लापरवाह हो जाते हैं। ऐसे पागलों टाइप का बिहेवियर हो जाता है, देखने से भी लोग पागल टाइप के लगने लगते हैं। आत्मसम्मान की भावना, हर व्यक्ति के अंदर एक आत्मसम्मान होती है, वो अपने उस आत्मसम्मान को हमेशा बनाए रखना चाहता है। ऐसे व्यक्ति में आत्मसम्मान की कमी हो जाती है, वो अपने आप को खुद नहीं पहचान पाते हैं कि मैं क्या हूँ, मेरी क्या स्टेटस है, मुझे क्या करना है, मुझे कहाँ बैठना है, कहाँ रहना है, इन सब कुछ से वो बेपरवाह हो जाते हैं, क्योंकि उनको इन सब चीज़ों का कोई ज्ञान ही नहीं रहता है।
आत्म मूल्यांकन की क्षमता, वैसे व्यक्ति यदि कोई भी कार्य करते हैं तो उनको उसका क्या लास्ट परिणाम होगा उसके भी पता नहीं होता है। कभी-कभी देखा गया है कि जो मेंटल तौर से अस्वस्थ व्यक्ति होते हैं छत से कूद जाते हैं, बच्चा को फेंक देंगे, कोई सामान तोड़ देंगे, क्योंकि उनके पास इस चीज़ को कोई ज्ञान ही नहीं होता है कि मैं छत से कूद रहा हूँ तो उसका क्या परिणाम होगा, हाथ टूटेगा, पैर टूटेगा, मैं किसी बच्चा को फेंक रहा हूँ तो उससे क्या होगा, कोई सामान तोड़ रहा हूँ तो उसका क्या प्रभाव होगा। यानी व्यक्ति एकदम अपने आप से ही ख़त्म हो जाता है, उसको कोई कंट्रोलिंग ही नहीं रहता है, मैं कहाँ जा रहा हूँ, क्या कर रहा हूँ। तो मेन इन सब चीज़ों जो मेंटल तौर पर अस्वस्थ व्यक्ति होते हैं, ये सब गुण उस व्यक्ति में दिखाई देने लगता है। अब ऐसे व्यक्तियों को कैसे हम लोग स्वस्थ रख सकते हैं और ऐसा होता क्यों है, उनके लिए हम लोग क्या-क्या कर सकते हैं। मेंटल तौर पर अस्वस्थ व्यक्ति को कैसे हम लोग स्वस्थ बना सकते हैं। बच्चों में ऐसी मेंटल अस्वस्थता न आए, हम लोग उसके लिए क्या-क्या कर सकते हैं। बच्चों को मेंटल तौर पर स्वस्थ बनाने के लिए सबसे बड़ी ज़रूरी है परिवार, परिवार का माहौल। बच्चा का पालन पोषण परिवार में होता है। माँ बच माँ पापा दादा दादी के समूह एक साथ जब रहते हैं तो बच्चा उस साथ में रहता है। बच्चों का शुरुआत वहीं से होता है और बच्चों पर वहीं से उसका प्रभाव पड़ना चालू हो जाता है। इसलिए कोई छोटा बच्चा है यदि परिवार में तो वहाँ का माहौल खुशनुमा होना चाहिए, ऐसा चिड़चिड़ापन टाइप का नहीं होना चाहिए, ताकि बच्चा पर उसका अच्छा प्रभाव पड़े। बच्चों को अच्छे से बोले, अच्छे से रखे, परिवार में किसी भी प्रकार का कलह न हो, ईर्ष्या न हो, द्वेष न हो, इन सब का प्रभाव बच्चों के ऊपर पड़ता है। परिवार में एक खुशनुमा माहौल है, एक दूसरे से प्यार हो, एक दूसरे से लगाव हो, एक दूसरे से अच्छे से बोले, एक दूसरे के साथ अच्छे से खाए, दूसरे के साथ अच्छे से रहे, तभी क्या होगा, बच्चा के ऊपर एक अच्छा प्रभाव पड़ेगा और दिमागी तौर पर बच्चा भी क्या रहेगा, स्वस्थ रहेगा। बच्चों का विकास, जब बच्चा बचपन में होता है तो उस टाइम उसका शरीर का भी विकास होता है और उसी टाइम उसका दिमाग का भी विकास होता है। दोनों विकास साथ-साथ चलता है। इसलिए उस टाइमिंग इन दोनों चीज़ पर दे ध्यान देने की ज़रूरत है कि बच्चा को घर का अच्छे माहौल के साथ-साथ उसको अच्छी खान पान मिलना चाहिए, उसको हाइजेनिक फूड मिलना चाहिए, संतुलित आहार मिलना चाहिए, क्योंकि बच्चों का जो विकास होगा, शरीर के विकास के साथ जो दिमागी विकास होगा, वो उसके आहार पर ही डिपेंड करेगा, उसके पौष्टिक आहार पर डिपेंड करेगा। इसलिए उस टाइम बच्चों को अच्छी से अच्छी खाना दो, पौष्टिक आहार दो, ताकि बच्चा में के शारीरिक विकास के साथ साथ मानसिक विकास भी बहुत अच्छे से हो। सामाजिक क्षेत्र का प्रभाव, एक चीज़, बच्चा जिस समाज में रह रहा है, जिस माहौल में रह रहा है, वहाँ का भी माहौल एक अच्छा होना चाहिए। क्योंकि बच्चा जब थोड़ा सा बड़ा हो जाता है, पाँच साल, छः साल, सात साल, आठ साल के जब बच्चा हो जाता है, तो अपने अगल बगल के जो परिवार होते हैं, उन बच्चों के साथ वो खेलता है, बच्चों के साथ रहता है, बच्चों के साथ उसका मिलन जुलन होता है। तो अगल बगल का जो माहौल होना चाहिए, मतलब सामाजिक क्षेत्रों का जो माहौल होना चाहिए, वो माहौल भी अच्छी होना चाहिए, क्योंकि बच्चों के ऊपर उस माहौल का बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है, जिससे बच्चों के दिमाग पर प्रभाव पड़ता है। इसलिए जो अगल बगल का जो माहौल होना चाहिए, वो भी बच्चों के लिए अच्छा होना चाहिए। क्योंकि देखा जाता है कि बहुत से ऐसे क्षेत्र में जहाँ बाहर में घर का तो माहौल बहुत अच्छा है, लेकिन बाहर में बच्चे जुआ खेल रहे हैं, बच्चे नशा खेल रहे हैं, बच्चे गाली गलौज कर रहे हैं, बच्चे गलत हरकतें कर रहे हैं, तो उसका सीधा प्रभाव बच्चा के ऊपर पड़ता है, बच्चे के दिमाग के ऊपर पड़ता है और बच्चा उसी रूप में ढलना चालू हो जाता है, जिसे बच्चों को दिमागी तौर पर असंतुलित कर सकता है। शिक्षा क्षेत्र का प्रभाव, जैसे जैसे बच्चा जब बड़ा हो जाता है, जब स्कूल जाने लगता है, तो जब स्कूल का जो माहौल होता है, जो वहाँ की शिक्षा होती है, वो बच्चों को भी दिमागी तौर पर प्रभावित करती है। इसलिए बच्चों को जब स्कूल भेजा जाए तो वहाँ का माहौल भी अच्छा होना चाहिए। वहाँ पढ़ाई करने, पढ़ाई कराने का तरीका क्या है, बच्चों के दिमागी तौर पर कैसे विकास किया जा रहा है, बच्चों को मनोरंजन के लिए क्या किया जा रहा है, बच्चों को सांस्कृतिक कार्यक्रम कैसे कराया जा रहा है, बच्चों को बोलने के क्या सिखाया जा रहा है, इन सब चीज़ों का भी बच्चे के ऊपर प्रभाव पड़ता है। व्यक्तिगत परेशानियाँ, बच्चा जब थोड़ा सा और बड़ा हो जाता है, पंद्रह से सोलह सत्रह किशोरावस्था में प्रवेश कर जाता है, वहाँ पे भी बच्चों को बहुत से ऐसी परेशानियाँ होती है जिसके बारे में बच्चों को बताना सिखाया जा, जाना चाहिए, क्योंकि बच्चा उस चीज़ों से अनभिज्ञ होता है। जब बच्चा कभी कोई भी बच्चा जब किशोरावस्था में जाता है तो बहुत चीज़ों से अनभिज्ञ होता है। उस परिस्थिति में भी बच्चों को उन सब चीज़ों को ज्ञान देना चाहिए, बताना चाहिए कि दुनिया में क्या है, ताकि बच्चा उन चीज़ों को समझे, क्योंकि बहुत से बच्चा उस चीज़ को नहीं समझ, किशोरावस्था को नहीं समझने के चलते वो गलत लत में पड़ जाते हैं, गलत हरकत में पड़ जाते हैं, जिसके चलते उनकी दिमागी परेशानियाँ बढ़ जाती है। इसलिए यदि किसी बच्चा को स्वस्थ रखना है, इन सब चीज़ों के ऊपर विशेष ध्यान देने की ज़रूरत होती है। यदि कोई भी व्यक्ति यदि अस्वस्थ हो जाए मेंटली तौर पर, तो उनको मेंटली हॉस्पिटल में ले जाकर अच्छे साइकियाट्रिस्ट से, मनोवैज्ञानिक से उनका इलाज करवाना चाहिए और उनको अच्छी देखभाल करना चाहिए, ताकि व्यक्ति जल्द से जल्द ठीक हो जाए, स्वस्थ हो जाए और अपनी नॉर्मल ज़िंदगी वो आसानी से जी सके। Thank you. GNM1st year का फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग का मैं अगले टॉपिक के बारे में बात करूंगा, मेंटल हाइजीन, मानसिक स्वास्थ्य। मानसिक स्वास्थ्य क्या है? मानसिक स्वास्थ्य ये भी फिजिकल स्वास्थ्य जैसा ये भी एक विज्ञान है, जिसमें व्यक्तियों को मानसिक तौर पर कैसे स्वस्थ रखा जाए, कैसे स्वस्थ रहते हैं, इनकी पूरी जानकारी, उनका इलाज, उनका देखभाल, इन सब चीज़ों का अध्ययन किया जाता है।